हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नितेश और आप सबको झारखंड बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। तो आज से हम लोग क्लास ट्वेल्थ का Physics का chapter number one electrostatics start करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नोट्स यहाँ से लिखने चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके साथ में लिखते चले, या तो फिर डिस्क्रिप्शन में हमारा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, वहाँ से आप झारखंड बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के ग्रुप को ज्वाइन कर लें, जहाँ आपको पीडीएफ में नोट्स मिल जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी को वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि Electrostatics किसे कहते हैं। तो कहता है कि the branch of physics which deals with study about electric charge and phenomena related to charge is called electrostatics. यानी Physics का वैसा ब्रांच जिसके अंतर्गत हम लोग Electric charge और Electric charge से रिलेटेड फिनोमिनन घटना के बारे में पढ़ते हैं, अध्ययन करते हैं, तो Physics के ऐसे ही ब्रांच को हम लोग Electrostatics कहते हैं। आगे कहता है कि in this branch of physics electric charge is always at rest. Physics के इस ब्रांच में Electric charge जो है वो हमेशा रेस्ट पे ही रहेगा। आगे हम लोग समझेंगे कि Electric charge किसे कहते हैं। तो Electric charge को समझने से पहले हम आप हम आपको एक छोटा सा कहानी समझाते हैं जिससे आपको Electric charge पूरा क्लियर हो जाएगा। तो मान लीजिए ये हम हैं, ये हम हैं, हम कहीं पे जा रहे थे, हमको रास्ता में मिल गया एक झोला पैसा मनी, और वही पैसा से मनी से हम जाके एक कार खरीद लिए। तो जिस प्रकार से पैसा आने से मेरे अंदर एक विशेष प्रकार का ऊर्जा एनर्जी उत्पन्न हो गया, बस इसी प्रकार से Electric charge है। जब Electric charge किसी भी बॉडी के अंदर आ जाता है तो वह बॉडी, उस बॉडी के अंदर Electrostatics अट्रैक्शन और रिपल्सन प्रोड्यूस हो जाता है। तो इसी को हम लोग Electric charge कहते हैं। जैसे कहता है कि the primary physical quantity due to which electrostatics attraction and repulsion are produce in a body is known as electric charge. कि एक वैसा प्राइमरी फिजिकल क्वांटिटी जिसके कारण Electrostatics अट्रैक्शन और रिपल्सन प्रोड्यूस हो जाए, उत्पन्न हो जाए, पैदा हो जाए इन अ बॉडी, वैसे ही प्राइमरी फिजिकल क्वांटिटी को हम लोग Electric charge कहते हैं। तो आगे कहता है कि it is denoted by capital और स्मॉल क्यू। Electric charge को हम लोग कैपिटल या स्मॉल क्यू से डिनोट कर सकते हैं। तो आगे आगे पॉइंट कहता है कि SI unit of electric charge is coulomb. जिस प्रकार से फोर्स का एसआई यूनिट न्यूटन होता है, इसी प्रकार से Charge का एसआई यूनिट कूलम होता है। आगे कहता है कि dimensional formula of electric charge is A T. Electric charge का जो डायमेंशनल फार्मूला होता है ये ए टी होता है। ये कैसा होता है इसको समझते हैं हम लोग। जैसे Electric charge हम लोग फार्मूला पढ़े, Electric charge इक्वल टू होता है करंट इनटू टाइम। तो करंट का डायमेंशनल फार्मूला होता है एम्पियर का ए और टाइम का टी। तो इस प्रकार से Electric charge का जो डायमेंशनल फार्मूला होगा वो होगा ए टी।
आगे कहता है कि it is a scalar quantity. Electric charge एक प्रकार का स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि Electric charge के पास किसी भी प्रकार का डायरेक्शन नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। इस प्रकार से फोर्स, फोर्स एक प्रकार का वेक्टर क्वांटिटी होता है, क्योंकि फोर्स के पास एक डायरेक्शन होता है, फिक्स डायरेक्शन होता है, इसीलिए फोर्स जो है वह वेक्टर क्वांटिटी है। बट यहाँ पे Electric charge जो है वह एक प्रकार का स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि Electric charge के पास किसी भी प्रकार का डायरेक्शन नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। तो आगे हम लोग समझेंगे types of electric charge, electric charge का प्रकार। तो कहता है there are two types of electric charge. Electric charge जो है वो दो प्रकार का होता है, पहला होता है पॉजिटिव Electric charge और दूसरा होता है नेगेटिव Electric charge. तो सबसे पहले एक एक करके समझेंगे कि पॉजिटिव Electric charge किसको कहते हैं और नेगेटिव Electric charge किसको कहते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि पॉजिटिव Electric charge किसको कहते हैं। तो कहता है कि the electric charge produce due to loss of electron is called positive electric charge. कि वैसा Electric charge जो इलेक्ट्रॉन के लॉस करने से पैदा होता है, प्रोड्यूस होता है, तो वैसे Electric charge को हम लोग पॉजिटिव Electric charge कहते हैं। जैसे एग्जांपल हम लोग लेते हैं, जैसे एग्जाम एग्जांपल लेंगे सोडियम। तो सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है ग्यारह। अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो पहला सेल में दे दिए दो इलेक्ट्रॉन, दूसरा सेल में आठ इलेक्ट्रॉन, टोटल हो गया दस इलेक्ट्रॉन। ग्यारह में से एक बचा हुआ है तो वैलेंस सेल में दे देंगे एक इलेक्ट्रॉन। अब ये सोडियम क्या करेगा, अपने अंदर से एक इलेक्ट्रॉन को लॉस कर देगा, रिमूव कर देगा। तो जब सोडियम अपने अंदर से एक इलेक्ट्रॉन को हटा देगा, रिमूव कर देगा, लॉस कर देगा, तो सोडियम के मुंडी के ऊपर एक पॉजिटिव Charge, Electric charge जो पॉजिटिव Electric charge प्रोड्यूस हो जाएगा, पैदा हो जाएगा, उत्पन्न हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि सोडियम जो है वह एक पॉजिटिव Electric charge को प्रोड्यूस किया। कब? जब अपने अंदर से एक इलेक्ट्रॉन को लॉस किया, रिमूव किया। तो ऐसे ही Electric charge को हम लोग पॉजिटिव Electric charge कहते हैं। अगला एग्जाम्पल हम लोग लेंगे मैग्नीशियम। तो मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर होता है बारह। अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो पहला सेल में दे देंगे दो इलेक्ट्रॉन, दूसरा सेल में आठ इलेक्ट्रॉन, हो गया दस इलेक्ट्रॉन। बारह में से दो इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है तो वैलेंस सेल में दे देंगे दो इलेक्ट्रॉन। अब मैग्नीशियम क्या करेगा, अपने अंदर से दो इलेक्ट्रॉन को हटा देगा, इमिट कर देगा, रिमूव कर देगा। जब मैग्नीशियम अपने अंदर से दो इलेक्ट्रॉन को हटा देगा, रिमूव कर देगा, तो मैग्नीशियम के मुंडी के ऊपर positive plus two positive electric charge produce हो जाएगा। तो ऐसे ही Electric charge को हम लोग पॉजिटिव Electric charge कहते हैं। अब हम लोग समझेंगे कि नेगेटिव Electric charge किसको कहते हैं।
तो कहता है the electric charge produce due to gain of electron are called negative electric charge, कि वैसा Electric charge जो इलेक्ट्रॉन के गेन करने से प्रोड्यूस होता है, बनता है, तो वैसे ही Electric charge को हम लोग नेगेटिव Electric charge कहते हैं। जैसे हम लोग एग्जांपल लेंगे तो एग्जांपल में ले लिए क्लोरीन। क्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है 17। अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो पहला सेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरा सेल में एट इलेक्ट्रॉन, हो गया टेन इलेक्ट्रॉन। सेवनटीन में से टेन इलेक्ट्रॉन हमने खर्चा कर दिया, बचा है सेवन इलेक्ट्रॉन, तो वैलेंस सेल में दे दिए सेवन इलेक्ट्रॉन यानी सात इलेक्ट्रॉन। अब ये क्लोरीन क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन किसी से ले लेगा, ना ही रिमूव करेगा, क्योंकि अगर क्लोरीन सात इलेक्ट्रॉन को रिमूव करेगा तो तो इसको ज़्यादा एनर्जी लगेगा। इसके अला इसके अलावे क्लोरीन जो है वो किसी से एक इलेक्ट्रॉन मांग लेगा, उधार ले लेगा, क्योंकि उसमें इसको कम एनर्जी खर्चा होगा। तो क्लोरीन क्या किया, किसी से एक इलेक्ट्रॉन ले लिया। तो जब एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन अपने अंदर ले लिया तो क्लोरीन के मुंडी के ऊपर नेगेटिव Electric charge आ गया। तो ऐसे ही Electric charge को हम लोग नेगेटिव Electric charge कहते हैं। जैसे अगला एग्जाम्पल हम लोग ले लेंगे ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है एट। अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो पहला सेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरा सेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन, टोटल हो गया एट इलेक्ट्रॉन। अब ऑक्सीजन क्या करेगा, किसी से दो इलेक्ट्रॉन को ले लेगा, उधार ले लेगा, किसी से मांग लेगा। तो जब ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन अपने अंदर ले लिया, ऐड कर लिया, तो ऑक्सीजन के मुंडी के ऊपर minus two negative electric charge produce हो जाएगा, पैदा हो जाएगा, उत्पन्न हो जाएगा। तो ऐसे Electric charge को हम लोग नेगेटिव Electric charge कहते हैं। अब हम लोग समझेंगे, अब हम लोग जितना पढ़ा है, जितना हमने पढ़ा ऊपर में, उससे रिलेटेड एक दो ठो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन कहता है कि what is the basic cause of charging of a body, कि अगर कोई भी बॉडी Charge है तो उसका बेसिक कॉज क्या है, कारण क्या है, कारण को बताएँ। तो कहता है द लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, कि इलेक्ट्रॉन को लॉस करना या इलेक्ट्रॉन को गेन करना, या एक वर्ड में बोले तो transfer of electron, transfer of electron is a basic cause of charging of a body. कि अगर कोई भी बॉडी अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन को लॉस कर दे, इलेक्ट्रॉन को लॉस कर दे, रिमूव कर दे, हटा दे, या इलेक्ट्रॉन को गेन कर ले, ले ले, तो उस केस में उस बॉडी के अंदर वह बॉडी जो है वो Charge हो जाएगा, या तो वह पॉजिटिव Charge होगा या वो नेगेटिव Charge होगा। अगर वो इलेक्ट्रॉन को लॉस कर देगा तो पॉजिटिव Charge होगा, और अगर इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेगा, ले लेगा, तो वह बॉडी जो है नेगेटिवली Charge हो जाएगा। आगे क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कहता है कि the effect of charging on mass of a body, कि अगर कोई भी बॉडी Charge है तो उसके मास पे क्या इफेक्ट आएगा।
तो कहता है कि when a body is positively charge then its mass is slightly decrease. अगर कोई भी बॉडी पॉजिटिवली Charge है तो उसका मास जो है वो डिक्रीज करेगा। कैसे डिक्रीज करेगा? देखो, अगर कोई भी body positively charge, positively charge कब होता है? जब वो अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन को हटा देता है, रिमूव कर देता है। तो जब कोई बॉडी अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन को हटा देगा, रिमूव कर देगा, तो इलेक्ट्रॉन के अंदर कुछ तो मास है, तो वो इलेक्ट्रॉन को जब हटाएगा तो इलेक्ट्रॉन का मास भी तो उसके अंदर से हट जाएगा। तो थोड़ा ही सही मगर उसके अंदर से उसका मास जो है वो डिक्रीज करेगा। तो वही कहता है कि when a body is a positively charge then its mass is slightly decrease, कि अगर कोई बॉडी पॉजिटिवली Charge है तो उसका मास जो है वो थोड़ा ही सही लेकिन डिक्रीज करेगा। आगे कहता है when a body is negatively charge then its mass is slightly increase. आगे हम लोग समझेंगे properties of electric charge, electric charge का प्रॉपर्टी गुण। तो सबसे पहला प्रॉपर्टी है, तो सबसे पहला प्रॉपर्टी है एडिटिविटी ऑफ Charge. तो क्या कहता है एडिटिविटी ऑफ Charge? कहता है the total electric charge of a body is equal to algebraic sum of various electric charge present in the various region of the body. This property is called additivity of charge. हम लोग आगे पढ़े, आगे पढ़े थे कि Electric charge जो है वह एक प्रकार का स्केलर क्वांटिटी है। तो अगर किसी भी बॉडी के अंदर दो या दो, दो या दो से अधिक, तीन चार पाँच छः कितना भी Electric charge अगर रहे तो उस Electric charge को हम लोग डायरेक्ट ही अलजेब्रिक सम, जिस तरह से हम लोग जोड़ घटाव गुणा भागा करते हैं उसी प्रकार से जोड़ सकते हैं। जिस प्रकार से फोर्स, तो फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो अगर एक से अधिक फोर्स को जोड़ना हो तो उसको हम वेक्टर के लॉ से ही जोड़ सकते हैं। लेकिन यहाँ Electric charge में वैसा नहीं है, क्योंकि Electric charge जो है वह एक प्रकार का स्केलर क्वांटिटी है। तो अगर एक से ज़्यादा Electric charge को अगर जोड़ना हो तो हम लोग डायरेक्ट ही अलजेब्रिक सम, जिस प्रकार से हम लोग सम करते हैं उसी प्रकार से जोड़ सकते हैं। तो इसी प्रॉपर्टी को हम लोग एडिटिविटी ऑफ Electric charge कहते हैं। अगला प्रॉपर्टी कहता है invariance of electric charge. Invariance of electric charge तो कहता है कि the electric charge of a body does not depends upon state, state of the body. This property is called invariance of electric charge. इसका कहने का मतलब है कि अगर कोई भी, अगर कोई भी बॉडी है जो रेस्ट पे है, स्थिर अवस्था में, और अगर वही बॉडी जो है वो मोशन करने लगे, गति में हो जाए, तो उसका जो Electric charge है वो चेंज नहीं करेगा, क्योंकि Electric charge जो है वो बॉडी के स्टेट पे डिपेंड नहीं करता है। तो ऐसे ही प्रॉपर्टी को हम लोग इनवेरिएंस ऑफ Electric charge कहते हैं।
अगला कहता है कि like charge repel each other and unlike charge attract each other. यानी लाइक Charge यानी सेम Charge होगा, मान लीजिए नेगेटिव Charge नेगेटिव Charge आपस में रिपेल करेगा, positive charge positive charge repel करेगा। बट अगर अपोजिट Charge हो जाए लाइक पॉजिटिव और नेगेटिव तो आपस में अट्रैक्ट करेगा, नेगेटिव और पॉजिटिव आपस में अट्रैक्ट करेगा। यानी लाइक Charge जो है वो रिपेल करेगा और अनलाइक Charge जो है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा। अगला प्रॉपर्टी हमारा है कंजर्वेशन ऑफ Electric charge. तो कहता है the electric charge of an isolated system is conserved, this property is called conservation of electric charge. यानी किसी भी कंजर्व बॉडी, मान लीजिए कि एक, एक बॉडी है, इसके अंदर Electric charge Q1 और Q2 है, तो अगर ये बॉडी जो है वो अभी रेस्ट में है, ये रेस्ट में है, अगर यही बॉडी को हिला डुला दें तो और तो इस बॉडी का Electric charge जो है वो कंजर्व ही रहेगा, यानी Charge जो है वो ना ही डिस्ट्रॉयड होगा ना ही इसके अंदर Charge जो है वो प्रोड्यूस होगा। यानी किसी भी आइसोलेटेड सिस्टम का जो Charge होता है वो कंजर्व होता है, यानी कांस्टेंट होता है, वो चेंज नहीं करता है। यानी किसी भी आइसोलेटेड सिस्टम यानी कोई आइसोलेटेड सिस्टम कोई बॉडी है उसके अंदर जो Electric charge होगा वो कंजर्व होगा, कांस्टेंट होगा, ना ही Charge प्रोड्यूस होगा ना ही Charge डिस्ट्रॉयड होगा। यानी कंजर्वेशन ऑफ Electric charge कहता है कि किसी भी आइसोलेटेड सिस्टम का जो Electric charge होता है, आइसोलेटेड सिस्टम का Electric charge वो कंजर्व होता है, कांस्टेंट होता है। अगला कहता है quantization of electric charge. Quantization of electric charge कहता है a body can have a electric charge equal to integral multiple of elementary charge, this property is called quantization of electric charge. यानी किसी भी बॉडी के अंदर जो Electric charge होगा वो सिर्फ इंटीग्रल मल्टीपल में ही होगा, यानी गोटा गोटा नंबर होगा, यानी एक कूलाम Charge हो सकता है, दो कूलाम Charge हो सकता है, तीन कूलाम Charge हो सकता है, इस तरह से हो सकता है। यानी और 1.5 कूलाम Charge नहीं हो सकता है, यानी सिर्फ इंटीग्रल मल्टीपल हो सकता है, 2.5 कूलाम Charge नहीं हो सकता है। किसी भी बॉडी के अंदर जो Electric charge होगा वो सिर्फ इंटीग्रल मल्टीपल में ही होगा। यानी Q is equal to plus minus N E, जहाँ पे एन जो है वह एक प्रकार का इंटीजर है, यानी एक दो तीन चार सीधा गोटा ही नंबर होगा, यानी 2.5 3.5 डेसिमल वाला नंबर नहीं होगा। एन का वैल्यू जो है तीन बटा दो, सात बटा तीन, नौ बटा दो इस प्रकार का नहीं होगा। आगे कहता है ई जो है हमारा एलिमेंट्री Charge है, यानी Charge ऑन वन इलेक्ट्रॉन। तो एक इलेक्ट्रॉन में Charge कितना होता है one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। यहाँ सिर्फ मैग्नीट्यूड ले रहे हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव नहीं लेना, सिर्फ मैग्नीट्यूड लेना Charge का।
आगे हम लोग समझेंगे numerical based on quantization of electric charge. Quantization of electric charge पे बेस्ड न्यूमेरिकल। तो सबसे पहला न्यूमेरिकल टाइप वन का न्यूमेरिकल कहता है कि 25 electrons are removed from a body then calculate electric charge produce on a body. कि अगर भी कोई भी बॉडी के अंदर से पच्चीस इले-, पच्चीस इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर दें, हटा दें, तो वह बॉडी जो है वो कितना Electric Charge प्रोड्यूस करेगा, उत्पन्न करेगा। तो सबसे पहले गिवन लिखेंगे। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हमको दे दिया है कि 25 इलेक्ट्रॉन हम रिमूव कर रहे हैं और ई का मान हमको पता है one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलम और क्यू कितना पॉजिटिव Electric Charge यानी कितना Electric Charge जो प्रोड्यूस करेगा वो पूछ रहा है। तो we know that, हम लोग जानते हैं कि Q is equal to plus minus N E. तो हमको यहाँ पे क्यू जो है वो निकालना है। एन का वैल्यू दे दिया है ट्वेंटी फाइव, ई का वैल्यू हमको पता है one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलम। आपस में जब गुना कर देंगे तो हो जाएगा फोर्टी इंटू टेन का पावर माइनस नाइनटीन कूलम। तो इसको हम लिख सकते हैं कि फोर इंटू टेन का पावर माइनस एटीन कूलम, क्योंकि यहाँ से जब एक जीरो हटाएंगे तो यहाँ पे माइनस नाइनटीन में से माइनस एटीन हो जाएगा, क्योंकि एक जीरो जो है वहाँ से हट जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है कि five electrons are added in a body then calculate electric charge produce on the body. कि अगर पांच इलेक्ट्रॉन को किसी भी बॉडी के अंदर ऐड कर दें, दे दें, तो वह बॉडी कितना Electric Charge जो है वो प्रोड्यूस करेगा। तो सॉल्यूशन में सबसे पहले एन दे दिया है गिवन कि पांच इलेक्ट्रॉन को हटाना है, रिमूव करना है, नहीं सॉरी ऐड करना है, पांच इलेक्ट्रॉन को ऐड करना है और ई का मान हमको पता है one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलम। क्यू हमसे पूछा है कि कितना इलेक्ट्रॉन यानी कितना Charge जो है वो प्रोड्यूस करेगा। तो हम लोग जानते हैं Q equal to plus minus N E. अब इलेक्ट्रॉन को किसी भी बॉडी के अंदर पांच इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो इलेक्ट्रॉन को देगा तो वह बॉडी क्या होगा, नेगेटिवली Charge होगा, इसलिए प्लस माइनस में से हम यहाँ पे माइनस को लेंगे, क्योंकि अगर इलेक्ट्रॉन को देगा तो वह बॉडी क्या होगा, नेगेटिवली Charge होगा, इसलिए यहाँ प्लस माइनस में हम लोग माइनस को लेंगे। तो Q equal to minus में ले लिए फाइव, क्योंकि फाइव इलेक्ट्रॉन जो है वो दिया जा रहा है और क्यू का वैल्यू को पता है one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलम। तो इस प्रकार से जब हम गुना करेंगे तो हो जाएगा माइनस एट इंटू टेन का पावर माइनस नाइनटीन कूलम। अगला हमारा टाइप टू का क्वेश्चन है कि कहता है how many electrons must be transfer from a body to produce electric charge one coulomb. कि कितना इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफ़र करें कि उस बॉडी के अंदर एक कूलम Electric Charge प्रोड्यूस हो जाए, उत्पन्न हो जाए, पैदा हो जाए। तो सबसे पहले हम लोग सॉल्यूशन लिखेंगे। तो क्यू हमको पता है कि एक कूलम Electric Charge प्रोड्यूस करना है, ई का वैल्यू पता है one point six into ten का power minus nineteen coulomb, N हमको पूछा है कि कितना इलेक्ट्रो कितना इलेक्ट्रॉन हम ट्रांसफ़र करें कि एक कूलाम Electric charge प्रोड्यूस हो जाए। तो Q is equal to plus minus N E हमको पता है। यहाँ से जब हम एन का वैल्यू निकालेंगे तो ई को इधर ले जाएंगे तो डिवाइड में हो जाएगा, तो एन इज इक्वल टू होगा क्यू बटा ई। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे, Charge हमको पता है वन कूलाम Electric charge प्रोड्यूस करना है, ई का वैल्यू पता है one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। जब यहाँ से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से एक पॉइंट को हटाएंगे तो यहाँ पे एक जीरो आएगा। जब इसको आगे सॉल्व करेंगे तो इसको काटेंगे तो हो जाएगा पाँच, यहाँ हो जाएगा आठ। तो इसको लिख सकते हैं पाँच बटा आठ गुना दस के पावर उन्नीस। इसको आगे काटेंगे तो उन्नीस में से यहाँ उन्नीस जीरो है तो एक जीरो नीचे ले लेंगे तो हो जाएगा पचास बटा आठ इंटू टेन का पावर अठारह। इसको जब काटेंगे तो हो जाएगा six point two five into ten का पावर एटीन। तो यानी हम कह सकते हैं कि एक कूलाम Electric charge अगर प्रोड्यूस करना है तो हमको six point two five into ten का पावर एटीन इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, तब एक कूलाम Electric charge जो है वो प्रोड्यूस हो जाएगा, उत्पन्न हो जाएगा, पैदा हो जाएगा। आगे हम लोग कॉन्सेप्ट थोड़ा सा देख लेते हैं। कहता है कि वन मिली कूलाम में कितना Charge होता है। तो वन मिली कूलाम, मिली मतलब होता है टेन का पावर माइनस थ्री, तो वन मिली कूलाम यानी टेन का पावर माइनस थ्री कूलाम। आगे कहता है कि one micro coulomb, one micro coulomb यानी माइक्रो मतलब होता है टेन का पावर माइनस सिक्स, यानी वन माइक्रो कूलाम का मतलब है टेन का पावर माइनस सिक्स कूलाम। आगे कहता है कि वन नैनो कूलाम, तो वन नैनो कूलाम, नैनो का मतलब होता है टेन का पावर माइनस नाइन, तो वन नैनो कूलाम का मतलब टेन का पावर माइनस नाइन कूलाम। और वन पिको कूलाम, पिको मतलब होता है टेन का पावर माइनस ट्वेल्व, तो वन पिको कूलाम का मतलब टेन का पावर माइनस ट्वेल्व कूलाम। अब हम लोग न्यूमेरिकल देखते हैं थोड़ा सा। कहता है a body has electric charge, कि एक बॉडी है जिसके अंदर Electric charge three point two pico pico coulomb है। इट इज पॉसिबल और नॉट, क्या ये पॉसिबल है या नहीं पॉसिबल है कि एक बॉडी है जिसके अंदर three point two pico pico coulomb electric charge है, क्या यह पॉसिबल है? तो चलिए चेक करते हैं, सॉल्यूशन देखेंगे। तो सबसे पहले क्यू का मान हमको दे दिया है three point two pico pico coulomb. अगर हम पिको पिको कूलाम को कूलाम में सबसे पहले चेंज करेंगे, क्योंकि कूलाम जो वो एसआई यूनिट है, तो एसआई यूनिट सबसे पहले बदल लेंगे। तो थ्री पॉइंट टू छोड़ दिए, पिको पिको कूलाम मतलब लोग पढ़ें तो टेन का पावर माइनस ट्वेल्व, तो यहाँ गुना कर दिए टेन का पावर माइनस ट्वेल्व, दो बार पिको है इसलिए दो बार टेन का पावर माइनस ट्वेल्व से गुना कर दिए। इसको सॉल्व करेंगे तो three point two into ten का पावर माइनस ट्वेंटी फोर, चौबीस कूलाम, ये हमारा एसआई यूनिट में कन्वर्ट हो गया। आगे हमको ई, ई का मान हमको पता है one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलाम, एन का वैल्यू नहीं पता है तो एन का वैल्यू निकालेंगे हम लोग। तो हम लोग पढ़ेंगे Q equal to plus minus N E.
तो यहाँ पे वैल्यू को पुट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग को क्यू एन क्यू का वैल्यू पता था, ई का वैल्यू पता था, एन का वैल्यू नहीं पता था। तो एक एक करके वैल्यू को पुट करते हैं। तो क्यू का value three point two into ten का पावर माइनस चौबीस, एन का value one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन। अब इसको जब सॉल्व करेंगे, जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा हो जाएगा टू इंटू टेन का पावर माइनस फाइव। अब यहाँ पे ऊपर में टेन का पावर माइनस फाइव है, जब इसको नीचे ले आएंगे तो टेन का पावर प्लस फाइव हो जाएगा। जब इसको डिवाइड करेंगे तो zero point zero zero two आएगा। तो हम, हम लोग पढ़े थे Quantisation ऑफ Electric Charge में कि किसी भी बॉडी के अंदर पॉइंट ऑफ Electric Charge यानी two point five, three point five इस तरह का Electric Charge जो है वो नहीं रहता है। सिर्फ गोटा नंबर जैसे one coulomb, two coulomb, three coulomb, four coulomb इस प्रकार का Electric Charge ही कोई भी बॉडी अपने अंदर रख सकता है। तो यहाँ पे आया जीरो पॉइंट समथिंग, तो जीरो पॉइंट पॉइंट वाला Electric Charge जो है वो कोई भी बॉडी अपने अंदर नहीं रख सकता है। तो हम लोग कह सकते हैं कि यह जो है वो पॉसिबल नहीं है। आगे कहता है कि a body has electric charge of minus six microcoulomb, is it possible और नॉट। कि ये बॉडी है जिसके अंदर minus six microcoulomb electric charge है, क्या ये पॉसिबल है या नहीं। तो सबसे पहले हम लोग सॉल्यूशन देखते हैं। तो गिवन हमको दिया है कि Q is Q is equal to minus six microcoulomb. जब इसको हम लोग एस आई यूनिट में बदलेंगे तो माइनस सिक्स माइक्रो मतलब हम लोग पढ़े थे कि टेन का पावर माइनस सिक्स, तो यहाँ गुना कर देंगे टेन का पावर माइनस सिक्स, तो ये हमारा एस आई यूनिट में आ गया। अब ई का वैल्यू हम लोग पता है one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन, एन का वैल्यू नहीं पता, इसको निकाल देंगे। तो we know that हम लोग पढ़े हैं कि Q equal to plus minus N E. यहाँ से क्यू का वैल्यू निकालेंगे तो प्लस माइनस एन ई में माइनस एन ई लेंगे, इसलिए माइनस एन ई लेंगे क्योंकि यहाँ पे हमारा जो Charge जो दिया हुआ है वो माइनस में दिया हुआ, minus six minus six microcoulomb दिया हुआ था, इसीलिए हम लोग प्लस माइनस में से यहाँ पे माइनस लेंगे। तो यहाँ से एन का वैल्यू निकालेंगे तो ई को इधर भेज देंगे तो डिवाइड में हो जाएगा, तो माइनस एन बराबर हो जाएगा क्यू बटा ई। जब इसका वैल्यू पुट करेंगे तो क्यू का वैल्यू पता है सिक्स इंटू टेन का पावर माइनस सिक्स और ई का वैल्यू पता है one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन। जब इसको सॉल्व करेंगे तो एन का वैल्यू आएगा three point seven five into ten का पावर प्लस थर्टीन। अब जब यहाँ से यहाँ पे प्लस थर्टीन है, यहाँ से जब पॉइंट को हटाएंगे तो यहाँ पे दो जीरो जो है कम हो जाएगा, तो लिख सकते हैं three point seven five into ten का पावर ग्यारह। तो कह सकते हैं कि यह पॉसिबल है क्योंकि यहाँ पे पॉइंट वाला नंबर नहीं आया है, जो भी नंबर आया है वो सिर्फ इंटीग्रल मल्टीपल में ही है।
आगे हम लोग पढ़ेंगे कि method of charging of mass of a body, कि अगर कोई बॉडी Charge है तो उसका क्या-क्या मेथड है, किसी भी बॉडी को Charge करने का क्या-क्या मेथड है, नियम है। तो सबसे पहला मेथड आता है कि कंडक्शनल इलेक्ट्रिफिकेशन, कंडक्शनल इलेक्ट्रिफिकेशन। दूसरा हमारा आता है कि फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिफिकेशन। तीसरा आता है Charging by Induction. तो एक एक करके तीनों को पढ़ेंगे कि कंडक्शनल इलेक्ट्रिफिकेशन किसको कहते हैं, फिर फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिफिकेशन किसको कहते हैं और Charging by Induction किसको कहते हैं। तो सबसे पहला हेडिंग लगाते हैं हम लोग Charge कंडक्शनल इलेक्ट्रिफिकेशन। तो कहता है कि the process the process in which an uncharged body become a charge after doing contact with a charge body is called conductional electrification. कि एक वैसा प्रोसेस जिसके अंतर्गत एक अनचार्ज बॉडी जो है वो Charge हो जाता है, अनचार्ज बॉडी जो है वो Charge हो जाता है जब उसको हम लोग किसी भी Charge बॉडी के साथ कांटेक्ट कराते हैं, कांटेक्ट में लाते हैं, तब वह बॉडी जो है वो Charge हो जाता है। आगे कहता है कि in this process in this process both bodies have same type of electric charge. कि इस प्रोसेस में जो है वो दोनों बॉडी के पास same type of electric charge होता है, जिसे फिगर के फिगर से हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले एक बॉडी ले लिए जो अभी न्यूट्रल है, इसके अंदर किसी भी प्रकार का Charge नहीं है, यानी इसके पास पॉजिटिव और नेगेटिव Charge जो है वो सेम अमाउंट में है, ये अभी न्यूट्रल है। अब इस बॉडी को किसी भी नेगेटिव बॉडी के साथ कांटेक्ट करा दिए, टच करा दिए। अब इसके अंदर जो नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स है वह इस बॉडी के अंदर ट्रांसफ़र होने लगा, आ गया। तब जब इसके अंदर नेगेटिव Electric Charge आ गया तो इस इस नेगेटिव Electric Charge बॉडी को हम लोग हटा दिए बाद में। जब जब बाद में हटा दिए तो देखें कि ये जो न्यूट्रल बॉडी था वो नेगेटिवली Charge हो गया। तो इसी प्रोसेस को हम लोग Charging by Induction कहते हैं। अगला प्रोसेस है फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिफिकेशन। कहता है the process in which uncharged body become a charge after rubbing under suitable condition is called frictional electrification. कि एक ऐसा प्रोसेस जिसके अंदर अनचार्ज बॉडी जो है वो Charge हो जाता है जब उसको हम लोग किसी भी Charge बॉडी के साथ रब करते हैं, रगड़ते हैं किसी सूटेबल कंडीशन में, तो ऐसे ही प्रोसेस को हम लोग फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिफिकेशन कहते हैं। आगे कहता है कि in this process one of the bodies loss some electrons and another bodies gain some some electrons. इस प्रोसेस के अंदर एक बॉडी जो अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन को लॉस करता है और दूसरा बॉडी अपने अंदर इलेक्ट्रॉन को गेन करता है।
और कहता है the the body which loss electrons become a positively charge, कि जब बॉडी जो है इलेक्ट्रॉन को लॉस करता है वह पॉजिटिवली Charge हो जाता है। And the body which gain electrons become a negatively charge, और जो बॉडी अपने अंदर इलेक्ट्रॉन को गेन करता है वह बॉडी नेगेटिवली Charge हो जाता है। जैसे हम लोग एक तो यहाँ पे फिगर से समझते हैं, ये हमारा ग्लास रॉड है और ये हमारा पीस ऑफ सिल्क, एक सिल्क का पीस है। अगर आपस में इसको रब करेंगे, रगड़ देंगे, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो रॉड था वो पॉजिटिवली Charge हो गया और जो हमारा पीस ऑफ सिल्क था वो नेगेटिवली Charge हो गया। तो इसी प्रोसेस को हम लोग Charging by फ्रिक्शन कहते हैं। आगे हम लोग समझेंगे charging by induction. Charging by induction कहता है the process in which an uncharged body become a charge without doing contact, कि एक वैसा प्रोसेस जिसमें एक अनचार्ज बॉडी है जो Charge हो जाता है बिना किसी कॉन्टैक्ट के, बिना किसी कॉन्टैक्ट के with a charge body is called charging by induction. तो इसी प्रोसेस को हम लोग Charging by induction कहते हैं। इसको हम लोग एक फिगर से समझते हैं। जैसे यहाँ पे एक ठो हम लोग फिगर, ये हमारा ये स्फीयर है जो अभी न, मतलब न्यूट्रल है, इसके पास पॉजिटिव और नेगेटिव Charge सेम अमाउंट में है। अब यहाँ पे हम पॉजिटिव Charge बॉडी को इसके नज़दीक में रख दिए, टच नहीं कराएं, बस नज़दीक में रख दिए, सेपरेशन ऑफ Charge, इसको थोड़ा सा दूर में रखें। अब ये पॉजिटिव Electric Charge क्या करेगा, नेगेटिव Electric Charge को अपने ओर अट्रैक्ट कर लेगा और पॉजिटिव Electric Charge एक तरफ हो जाएगा और नेगेटिव Electric Charge एक तरफ हो जाएगा। अब इस बॉडी को हम लोग ग्राउंड के साथ अर्थिंग कर देंगे। अब ग्राउंड से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जो है इस बॉडी के अंदर एंटर करेगा। तो देख रहे हैं हमारा फिगर सी में कि जो बॉडी है वो नेगेटिवली Charge हो गया है और जो हमारा ये बॉडी रखा हुआ था इसको भी हम लोग वहीं पे रखेंगे, बस टच नहीं करेंगे। उसके बाद इसको हम लोग बाद में हटा देंगे तो देखेंगे कि बॉडी जो हमारा स्फीयर जो था वो नेगेटिवली Charge हो गया बिना किसी टच किए हुए। तो इसी प्रोसेस को हम लोग Charging by induction कहते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि कूलम्ब्स लॉ ऑफ Electrostatics किसे कहते हैं। तो कूलम्ब्स लॉ ऑफ Electrostatics कहता है कि it states that the electrostatics force of attraction और repulsion between two point electric charge at a rest is directly proportional product of their charges and inversely proportional to a square of the distance between charges. तो इसका कहने का मतलब है कि इलेक्ट जो कूलम्ब्स लॉ ऑफ Electrostatics है वह दो पॉइंट ऑफ Electric Charge के बीच का बिटवीन का जो फोर्स है उसी को कूलम्ब्स लॉ ऑफ Electrostatics कहता है। यह कहता है कि जो फोर्स है वह दोनों ही Charge का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है दोनों ही Charge का मैग्नीट्यूड का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो इसको हम लोग इक्वेशन वन मान लिए। आगे कहता है कि दोनों Charge का जो डिस्टेंस है वह इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर का। दोनों ही Charge का जो डिस्टेंस है वह इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर का। इसको हम लोग सेकंड इक्वेशन मान लिए। जब दोनों इक्वेशन को कंबाइन करेंगे तो फोर्स जो है वो Q1 और Q2 का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है उसका स्क्वायर ऑफ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। जब हम लोग यहाँ पे प्रोपोर्शनल को हटाएंगे तो एक कांस्टेंट आएगा जिसका नाम है कूलम कांस्टेंट। यहाँ पे हम लोग कांस्टेंट के डाल दिए जिसका पूरा नाम है कूलम कांस्टेंट। अब हम लोग के के बारे में समझते हैं कि के क्या है। तो के यहाँ से जब के का फॉर्मूला निकालेंगे तो हो जाएगा F R square by Q one Q two. यहाँ एफ जो है वो फोर्स है, आर जो है दोनों Charge के बीच का डिस्टेंस है और क्यू वन क्यू टू जो है वो Charge है। जब यहाँ से इसका एस आई यूनिट निकालेंगे तो फोर्स का हमारा एस आई यूनिट न्यूटन होता है और डिस्टेंस, डिस्टेंस का एस आई यूनिट मीटर होता है, यानी न्यूटन मीटर स्क्वायर, और Charge का होता है कूलम। तो यानी जो कूलम कांस्टेंट की है इसका जो एस आई यूनिट होगा वो newton metre square per coulomb square होगा। जब इसका डायमेंशनल फार्मूला निकालेंगे तो फोर्स, सबसे पहले फोर्स, तो फोर्स का जो डायमेंशनल फार्मूला होता है वो होता है M one L one T minus two, और आर डिस्टेंस का डायमेंशनल फार्मूला होता है एल का स्क्वायर, और जो Charge है Charge का डायमेंशनल फार्मूला होगा ए टी ए टी, क्योंकि Charge यहाँ दो बार है। जब आगे इसको सॉल्व करेंगे तो होगा M L three T minus four A minus two. अब हम लोग वैल्यू ऑफ कूलम कांस्टेंट, कि कूलम कांस्टेंट का वैल्यू क्या है, मैग्नीट्यूड क्या है, वो देखेंगे। तो कहता है कि the value of Coulomb constant depends upon nature of medium existing between the charge, कि जो कूलम कांस्टेंट का वैल्यू है वो Charge जो है, दो Charge जो है वो कहाँ पे रखा हुआ है उस मीडियम के नेचर पे डिपेंड करता है। अकॉर्डिंग टू कूलम, कूलम के अनुसार जो के है, के का जो मान होता है one by four pi epsilon naught होता है, जहाँ पे एप्सिलॉन नॉट जो है absolute permittivity of air and vacuum, कि एयर और वैक्यूम का जो एब्सोल्यूट परमिटिविटी है उसी को हम लोग एप्सिलॉन नॉट कहते हैं। इसका वैल्यू होता है eight point eight five into ten का पावर माइनस ट्वेल्व, टेन का पावर माइनस ट्वेल्व होता है। यहाँ पे ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व छूट गया, लिख देते हैं टेन का पावर माइनस ट्वेल्व, टेन का power minus twelve coulomb square per newton metre square. जब यहाँ पे इसका वैल्यू रखेंगे और फोर पाई इस सबको कैलकुलेट करेंगे तो जो के का वैल्यू है वो नाइन इंटू टेन का power nine newton metre square per coulomb square जो है वो आएगा।